फिर गांव से जुड़ा हुआ है और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में लगातार गांव के विकास के लिए कोई ना कोई कदम उठाए गए हैं। इस बार की जो आज निर्णय किया गया है वो वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम, तो वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम सन फाइनेंशियल ईयर 2022-23 से लेकर 25-26 तक इसको लागू किया जाएगा। इसके लिए 4800 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है, जिसमें लगभग 2500 करोड़ रुपया सड़कों के निर्माण पर खर्च होगा। देश की उत्तरी सीमा के जो हमारे रणनीतिक महत्व के गांव का समग्र विकास इसमें हो, ये सुनिश्चित किया जाएगा। इन क्षेत्र के लोगों को एश्योर्ड लाइवलीहुड और रोजगार के अवसर मिले, ये प्रावधान किया जाएगा। अपने गांव में ही रहने के लिए उनको प्रोत्साहित किया जाएगा ताकि माइग्रेशन पर चेक लग सके और उनके अपने गांव में रोजगार स्वरोजगार के अवसर मिल सके, पलायन रुक सके। इस प्रकार से ये कार्यक्रम जो है वो देश की सामरिक और राष्ट्रीय सुरक्षा के दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण भी है। इस कार्यक्रम के अंतर्गत चयनित गांव को बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम से अलग रखा जाएगा ताकि दोनों प्रोग्राम्स का कोई ओवरलैप ना हो। ये कार्यक्रम एक सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम के रूप में कार्यान्वित किया जाएगा, लेकिन आवश्यकता अनुसार कुछ कुछ प्रोग्राम्स में अगर कुछ कंपोनेंट्स में 100% सेंट्रल फंडिंग की आवश्यकता पड़ेगी तो उसमें भी कोई कमी नहीं रखी जाएगी। इसके लिए हमने उत्तरी सीमा से लगे राज्यों और यूनियन टेरिटरीज के लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश के 19 जिलों के 46 बॉर्डर ब्लॉक्स के 2966 ग्रामों को फेस्ड मैनर में समग्र विकास हेतु चुना गया है। पहला चरण जो है, पहले चरण के अंतर्गत छह सौ बासठ इसके गांव को लिया जाएगा और इसमें सभी स्टेक होल्डर से बातचीत की गई है। कनेक्टिविटी को बेहतर किया जाएगा, इंफ्रास्ट्रक्चर में सुधार किया जाएगा, लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज में और अवसर मिले उस दिशा में काम किया जाएगा और माइग्रेशन जो है, जो गांव से पलायन की जो एक समस्या है उसको भी दूर किया जाएगा। और उसको दूर करने के लिए गांव-गांव में इन चयनित गांवों में एकीकृत सामाजिक और आर्थिक विकास के लिए स्थानीय मेले और त्योहारों का आयोजन किया जाएगा। टूरिज्म प्रमोशन के संबंधित गतिविधियों, सांस्कृतिक कार्यक्रमों को लेकर, खेल के टूर्नामेंट्स, कंपटीशंस करवाने के लेकर, बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट में विद्यार्थियों के लिए सीमा दर्शन के प्रोग्राम और स्थानीय हैंडीक्राफ्ट के प्रमोशन एवं कार्यक्रमों को वहां पर बल देने का काम किया जाएगा। और यह भी सुनिश्चित किया जाएगा कि चाहे केंद्र के हों, राज्य के हों या जिला के हों, अधिकारियों को समय-समय पर उन गांव में भेजा जाएगा ताकि वहां का विकास भी हो सके, वहां के समस्याओं का समाधान भी हो सके, पलायन पर रोक लग सके और वहां पर अवसर रोजगार स्वरोजगार के और नए खड़े हो सकें। तो इन गांवों को हब एंड स्पोक मॉडल पर ग्रोथ सेंटर के रूप में विकसित किया जाएगा। एंटरप्रेन्योरशिप हो, ट्रेडिशनल नॉलेज हो, स्किल डेवलपमेंट के माध्यम से युवाओं को, महिलाओं को और एम्पावर करने का काम भी किया जाएगा। कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशंस हो, कोऑपरेटिव सोसाइटीज हो, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हो, या हमारी एनजीओ या एग्रीकल्चर जो यूनिवर्सिटीज है, हमारे कृषि विज्ञान केंद्र हैं, इनका भी राष्ट्रीय स्तर पर टेक्निकल यूनिवर्सिटीज की भागीदारी से इन गांवों को और गांव के रहने वाले लोगों को सस्टेनेबल इकोनॉमिक एक्टिविटीज को बढ़ावा देने के लिए जोड़ा जाएगा। साथ में पीएम गति शक्ति प्रोग्राम को भी इन गांव के इंफ्रास्ट्रक्चर में वर्तमान स्थिति का आंकलन करते हुए जो इंफ्रास्ट्रक्चर गैप है उसको पूरा करने का हम लोग काम करेंगे। पहले आइडेंटिफाई करेंगे, फिर उसको पूरा करने का काम किया जाएगा। अब सैचुरेशन बेसिस पर हमें यहां पर क्या-क्या करना है, ये एक आउटकम ओरिएंटेड प्रोग्राम होगा। डिफाइंड आउटकम्स के आधार पर इसकी इंडिपेंडेंट मॉनिटरिंग की जाएगी और इसमें ये जो कुछ आगे मैं आपको आउटकम सुनिश्चित किए जाएंगे उसका एक जानकारी देना चाहूंगा कि सैचुरेशन बेसिस पर ऑल वेदर रोड से जोड़ना ये प्राथमिकता होगी। बिजली और पानी 24 घंटे सातों दिन तीन सौ पैंसठ दिन उपलब्ध कराना ये सुनिश्चित किया जाएगा और विशेष रूप से सोलर या विंड एनर्जी से इनको जोड़ा जाए ये उसमें प्रावधान रहेगा। और मोबाइल और ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी उपलब्ध हम इसमें करवाएंगे। टूरिस्ट सेंटर, मल्टीपर्पज सेंटर्स और हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर, इनका विकास वहां पर किया जाएगा।
और जो केंद्र और राज्य की जो योजनाएं हैं, जितनी हमारी योजनाएं हैं, उनको कन्वर्जेंस करके 100 परसेंट सैचुरेशन पॉइंट पर ले जाने का काम किया जाएगा। और इसके लिए वाइब्रेंट विलेज एक्शन प्लान ये बनाने का काम भी किया जाएगा, जिसके अंतर्गत इसको सैचुरेशन पर केंद्र और राज्य के प्रोग्राम्स को नीचे तक लागू करेंगे।
Subscribe करें Paryavaran Post.